दोस्तों, यहाँ पर अभी हम पॉलिनोमियल का डिवाइड करना सीख रहे हैं, यानी बहुपद का भाग करना सीख रहे हैं। तो देखिए, बहुपद के भाग में सर्वप्रथम आपको क्या करना रहता है, इनको अरेंज करना रहता है। जैसे अभी हम इस बहुपद का इस बहुपद में भाग कर रहे हैं, तो इसमें सर्वप्रथम हम इसमें देखिए x की जो मैक्सिमम पावर है यानी अधिकतम घात है उसको लिखेंगे, कितनी है पाँच, उसके बाद कितनी है तीन, उसके बाद दो, एक और अचर। ठीक वैसे ही इसके साथ ही कुछ ऐसा करना है, अधिकतम घात फिर एक और लास्ट में आपका अचर पद। अब उसके बाद क्या करते हैं दोस्तों, इसका पहला पद लेते हैं, कितना है x की घात पाँच, और इसमें डिवाइड कर देंगे इसके पहले पद का कितना है x की घात तीन। डिवाइड कैसे होगा दोस्तों, पाँच और नीचे के जो घात है वो इससे माइनस हो जाएगी, यानी कितना आ गया दोस्तों आपके पास x की घात दो आ गया। पाँच माइनस तीन कितना आ गया x की घात दो। तो आपका डिवाइड कितनी बार हो गया x की घात दो बार। अब जितनी बार डिवाइड होता है इसका दोस्तों हमें क्या करना है, वापस इसके साथ मल्टीप्लाई करना है, यानी क्या करना है x स्क्वायर का मल्टीप्लाई करना है x की घात तीन माइनस तीन एक्स प्लस एक के साथ। तो मल्टीप्लाई करना जो दोस्तों जानते हैं आप, x square multiply x cube कितना आ गया x की power five, x square multiply minus three x कितना आ गया माइनस थ्री एक्स क्यूब आ गया। एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई वन कितना आ गया एक्स स्क्वायर आ गया। अब हमें क्या करना है दोस्तों, इनके साइन चेंज कर देने। ये x की घात फाइव देखिए प्लस का है तो इसको माइनस का कर दिया, ये माइनस का है प्लस का कर दिया, ये प्लस का है माइनस का कर दिया। अब इनको ऐड करना है तो माइनस एक्स की घात पाँच और प्लस एक्स की घात पाँच, ठीक है, ये क्या है प्लस का है x की घात पाँच और ये क्या है माइनस का एक्स, एक्स की घात पाँच। तो इसको ऐड करेंगे तो ये एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। यहाँ देखिए माइनस चार एक्स की घात तीन और प्लस अभी जो चिन्ह हमने किए हैं ना उनको लेकर चलना है। अभी जो हमने साइन चेंज करने के बाद जो साइन लिखे हैं, जो चिन्ह लिखे हैं उनको लेकर चलना है, ये ध्यान रखें। अब ये माइनस का नहीं है, अब किसका इसको हम लेकर चलेंगे, प्लस का लेकर चलेंगे, ये बात ज़रूर ध्यान रखें। तो माइनस चार एक्स की घात तीन प्लस तीन एक्स की घात तीन, तो यानी माइनस का चार प्लस का तीन कितना आएगा, माइनस का एक आएगा, और साथ में क्या रहेगा आपका x की घात तीन रहेगा। ठीक है, ऐसे आप पॉलिनोमियल को ऐड करना जानते होंगे।
Minus x square plus x square एक दूसरे को कैंसिल कर दिया। आगे क्या है आपके पास, प्लस का तीन एक्स है और आगे आपके पास प्लस का एक है। अब देखिए फिर हमें क्या करना है, इसका पहला पद लेना है यानी माइनस एक्स की घात तीन और इसमें डिवाइड करना है इसके पहले पद का, यानी एक्स की घात तीन का डिवाइड कर दिया, कितना आ गया माइनस एक, यानी भाग कितनी बार चला गया माइनस एक बार। फिर इस माइनस एक का हमें क्या करना है, इसके साथ गुणा करना है, तो माइनस एक गुणा एक्स की घात तीन कितना आ गया, एक्स की घात तीन, यानी माइनस एक multiply x cube minus three x plus one करना है और इसको यहाँ लिखना है, ठीक है। माइनस मल्टीप्लाई माइनस mathematics में प्लस हो जाता है, यानी प्लस का थ्री एक्स आ गया, minus one multiply plus one कितना आ गया, माइनस वन आ गया। अब हमें इनके साइन चेंज कर देने हैं, माइनस का है प्लस का कर दो, प्लस का है माइनस का कर दो, माइनस का है प्लस का कर दो। इनको ऐड किया, ये कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया, वन प्लस वन कितना आ गया टू। तो इस प्रकार से ये आपका क्या है, भागफल है, और ये आपका क्या है, सेंसफल है, यानी अपना डिवाइड हो गया। आसान है।